का टॉपिक है affinities of Dipnoi with different groups of Pisces and amphibians. इससे पहले मैंने Dipnoi का जनरल कैरेक्टर यानी प्रिमिटिव कैरेक्टर और स्पेशलाइज्ड कैरेक्टर बताया था। उस लेक्चर में मैंने कहा था कि Dipnoi का एफिनिटीज़ अगले लेक्चर में हम बयान करेंगे। तो affinities of Dipnoi with fishes यानी जनरल, यानी Dipnoi का फिश से क्या-क्या सिमिलैरिटीज है, ये क्वेश्चन आ सकता है। Number one, presence of streamline and spindle shaped body. जिस तरह से फिश का बॉडी स्पिंडल शेप्ड या स्ट्रीमलाइंड होता है, यानी जिसका अगला हिस्सा भी पॉइंटेड, पिछला हिस्सा भी पॉइंटेड और बीच में फ्लैट होता है, यानी बोट शेप्ड, लगभग उसी को हम स्ट्रीमलाइन और स्पिंडल शेप्ड कहते हैं। तो ये दोनों क्लास में पाया जा, ग्रुप में पाया जाता है। Presence of fins as locomotory organ, दोनों में फिन्स जो है एक लोकोमोटरी ऑर्गन के है। Presence of diphycercal tail, diphycercal tail का मतलब हुआ ये टेल है, ये इस तरह से टेल बना हुआ है। इस पर एक अलग से लेक्चर देंगे regarding the caudal fin and different types of, uh, cercal, यानी caudal fin cercal. Presence of ossified dermal fin rays, यानी ये जो फिन्स है, इस फिन में ये जो रेज है ये डर्मल इन ओरिजिन होता है इसकी, और ये हार्ड होता है, इसलिए ऑसिफाइड वर्ड हमने यूज़ किया है। Presence of overlapping cycloid scales, presence of acoelous vertebrae, ये वर्टिब्री है, ये इस साइड में भी ये कैविटी है, उस साइड में भी कैविटी है। अगर ये जिस कैविटी को हम सेंट्रम कहते हैं, इस कैविटी को हम सेंट्रम कहते हैं, अगर ये सेंट्रम सॉलिड है तो ऐसे वर्टिब्री को एसीलस वर्टिब्री कहते हैं। Presence of many investing bones in skull means, मतलब ये हुआ कि स्कल का जो बोन है वो ज़्यादा ऑसिफाइड नहीं होता है, कैल्सिफाइड नहीं होता है, सॉफ्ट बोन होता है, जिसको कि इन्वेस्टिंग बोन्स कहते हैं। Presence of four to six pairs of branchial arches, ये, आ, गिल्स है जिसको ब्रैंक कहते हैं, ये गिल्स है, ये गिल है, ये गिल है। अब इसमें एक, दो, ये तीन, ये आर्क जो निकला रहता है इसी को ब्रैंकियल आर्क कहते हैं। तो दोनों साइड रहता है, इसीलिए इसको, अ, four to six pairs branchial arches कहा।
तो ये सब था सिमिलरिटीज Dipnoi का फिश से। Next, affinities with Elasmobranchii. Elasmobranchii means cartilaginous fish. Elasmobranchii means cartilaginous fish. Presence of spiral valve in intestine, यानी दोनों के इंटेस्टाइन में, दोनों के ये इंटेस्टाइन है, दोनों के इंटेस्टाइन में इस तरह का स्पाइरल वाल्व होता है। Absence of nephrostome in kidney tubules, आ, जो नेफ्रॉन है किडनी का, जिसमें कि आपका वुमेन्स कैप्सूल, ग्लोमेरुलस वगैरह वगैरह होता है, तो उसमें नेफ्रोस्टोम नहीं होता है। Each gill arch has two efferent arteries, तो दो तरह की आर्टरीज होता है, एक जो वहाँ से कै-, ले जाता है, एक जो उसमें लाता है। तो लाने वाला अफरेंट आर्टरी हो गया, ले जाने वाला इफरेंट आर्टरी हो गया। तो हर गिल से दो इफरेंट आर्टरी निकलता है। Both have similar conus arteriosus, ये एक एसेसरी चैम्बर है हार्ट का। Both have same diencephalon, diencephalon. Difference from Elasmobranchii, इतना कैरेक्टर सिमिलर होने के बाद भी, uh, it is not easy task to place Dipnoi in the group of Elasmobranchii. फिर भी दोनों के बीच में बहुत मेजर डिफरेंस है, जैसे presence of diphycercal tail fin, यानी कॉडल फिन जो है डिफिसर्कल होगा। प्रेजेंस ऑफ ऑपरकुलम, यानी Dipnoi में आपका ऑपरकुलम है, इलास्मोब्रांकी में नहीं होता है। प्रेजेंस ऑफ लंग्स, Dipnoi को लंग्स फिश इसीलिए कहते हैं, यानी एयर ब्लैडर होता है और वो एयर ब्लैडर पर मॉडिफाइड लंग्स का काम करता है, जो कि इलास्मोब्रांकी में नहीं है। Absence of claspers in male, Elasmobranchii के मेल में क्लैस्पर्स होता है, एक इंट्रोमिटेंट ऑर्गन जो कि, जो कि at the time of copulation female को होल्ड करता है, वो स्ट्रक्चर Dipnoi में नहीं होता है। Absence of external fertilization, external इसमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, तो ये मेन कैरेक्टर है जिसकी वजह से इसको इलास्मोब्रांकी ग्रुप में नहीं रखा जा सकता है, ये ऑब्जेक्शनेबल है। आ, एफिनिटीज विद होलोसेफेली, इससे पहले एक लेक्चर में मैंने होलोसेफेली का कैरेक्टर बताया था। तो होलोसेफेली और Dipnoi, Dipnoi के बीच में क्या-क्या सिमिलैरिटीज़ है और क्या डिफरेंसेस है, बात दो ही इस लेक्चर में करना है। एक सिमिलैरिटी, अगर सिमिलर है तो उसको सेम ग्रुप में क्यों नहीं रखा गया, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। With Holocephali, absence of, uh, presence of closed gills. Closed gill means gills are covered with operculum.
Presence of closed gills. Closed gills का मतलब ये नहीं हुआ कि गिल गिल्स बंद होता है, नहीं, gills are covered with operculum, means operculum present. Presence of autostylic jaw suspension, इसमें ऑटोस्टाइलिक जॉ सस्पेंशन होता है दोनों में। एब्सेंस ऑफ स्टमक, दोनों के केस में स्टमक नहीं होता है। दोनों में same type of kidney, gonads and gonoducts होता है। एक्स, एक्स करंट नॉस्ट्रिल्स यानी external nostrils open into mouth cavity in both cases, दोनों के केस में डायरेक्टली माउथ कैविटी में खुलता है। और presence of fused operculogular membrane, यानी ऑपरकुलम के साथ गुलर मेम्ब्रेन अटैच रहता है। प्रेजेंस ऑफ स्पाइरल वाल्व दोनों में होता है। उसके बावजूद भी, आ, उस in spite of this, uh, there are three four differences for by which due to which, uh, Dipnoi cannot be placed in Holocephali. One, presence of lungs, absence of claspers, absence of external fertilization. ये तीन कैरेक्टर, खास करके लंग्स वाला कैरेक्टर जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है, जिसके प्रेजेंस की वजह से इसको होलोसेफेली में नहीं रखा जा सकता है। Affinities with Actinopterygii, Actinopterygii, acti, actino, acti, eh, actinis, actinis means rays, pterygii means, uh, wing, यानी प्रेजेंस ऑफ ब्लंट स्नाउट, यानी ये जो नुथनी होता है ये ब्लंट होता है। Presence of powerful palatine and splenial teeth, palatine teeth जो होता है, पैलेटाइन एक बोन का नाम है जिसके ऊपर टीथ होता है, उसी को पैलेटाइन टीथ कहते हैं, ये पावरफुल होता है। Presence of inferior, uh, jugular vein, ये एक न्यू डेवलपमेंट है, इसमें, uh, जो दोनों में पाया जाता है। प्रेजेंस ऑफ स्विम ब्लैडर ये दोनों में है। Presence of closed gills, again मैं फिर कह रहा हूँ कि closed gills means does not means closed but it is covered with operculum. इसके बावजूद इसके बीच में कुछ डिफरेंसेस है जिसकी वजह से इसको सेपरेट रखा गया है। Presence of homocercal caudal fins, external nostrils never open into mouth cavity. इससे पहले दोनों माउथ कैविटी में खुलता था, ये माउथ कैविटी में नहीं खुलता है। Presence of single separate dorsal fin, यानी डोर्सल फिन जो, जो होता है वो सेपरेट होता है, कॉडल फिन से अटैच नहीं रहता है। मोस्ट हैव रिड्यूस्ड स्नाउट, तो इन सब रीज़न की वजह से इसको सेपरेट कैटेगरी में रखा गया है। Affinities with Crossopterygii, Crossopterygii, pterygii means wing, crosso means flap like. The presence of powerful lobate fins, lobate fins means इसका पेक्टोरल एंड पेल्विक फिन जो है लोब्यूलर होता है और एक लेग का काम करता है, लेग लाइक, लेग लाइक, पतवार लाइक, पावरफुल लोबेट फिन्स होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है इसका। Presence of diphycercal caudal fin, presence of blunt snout with ventral nostrils. यहाँ नॉस्ट्रिल्स वेंट्रल होता है जबकि अदर में डॉर्सल और टर्मिनल होता है। Vertebral column up to the caudal fin, यानी वर्टिब्रल कॉलम ये जो है ये टेल फिन, टेल ये टेल हो गया, यहाँ तक, यहाँ तक ये वर्टिब्रल कॉलम फैला हुआ है। Paired inferior jugular, jugular veins present, इससे पहले सिंगल इंफेरियर जुगुलर वेन था, अब यहाँ पर पेयर्ड है। Presence of contractile corner, conus arteriosus, ये एक accessory chamber of the heart है और ये कॉन्ट्रेक्टाइल इन नेचर है, जो कि Dipnoi और क्रोसोप्टेरिगा बहुत ही इम्पॉर्टेंट फीचर है। Presence of air bladder, presence of powerful palatine and splenial bones दोनों में होता है। Presence of cosmine covered cycloid scales, cosmine एक सीमेंटिंग मटेरियल है जो कि स्केल बनाने में मदद करता है, जिसको हम एक अलग लेक्चर में scales, types of scales and its development बताएंगे। आ, और एसीलस वर्टिब्री दोनों में होता है, यानी सेंट्रम एब्सेंट होता है। इसके बावजूद कुछ डिफरेंसेस है जिसके वजह से इसको अलग कैटेगरी में रखा गया है। One difference is structural organisation of food crushing apparatus. Food crushing apparatus इसलिए कि इसका टूथ एपरेटस डर्मल प्लेट्स में बदल जाता है, जिससे ये इन्वर्टिब्रेट शेल को क्रश कर सकता है। डिफरेंस इन फिन स्केलेटन, यानी हार्ड ऑसिफाइड फिन रेज होता है। Difference in snout, in shape of snout, whether it is long, whether it is short, whether it is blunt, whether it is pointed. Division of heart, division of heart में भी चा-, जैसे, Dipnoi में ऑरिकल जो है पार्शियली डिवाइडेड होता है, ऑरिकल पार्शियली डिवाइडेड करता है, यानी पार्शियली ये थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, जबकि, अ, अदर कैटेगरी ऑफ फिश में टू चैम्बर्ड हार्ट होता है। इसीलिए Dipnoi में ये, ये ऑरिकल है, ये ऑरिकल है, ये पार्शियल डिवीजन है, इसलिए इनकम्प्लीट थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है।
तो न्यूरल एंडोकार्डियम में भी प्रॉब्लम है, डिफरेंसेस है। Blood supply of, uh, swim bladder में डिफरेंसेस है। इन सारे डिफरेंसेस की वजह से इसको सेपरेट कैटेगरी में रखा गया है। इसके साथ ही Dipnoi का, चूँकि शुरू में ही लेक्चर में मैंने कहा है कि Dipnoi is called uncle of amphibians. Uncle of amphibians मतलब हुआ कि, अ, ज़्यादातर कैरेक्टर Dipnoi को, Dipnoi का एम्फीबियन से मिलता जुलता है, यानी सिमिलैरिटीज़ है। आ, उसको इसके साथ जोड़ने पर लंबा लेक्चर हो जाता, इसीलिए उसको अगले लेक्चर में हम लेंगे, मतलब affinities with, uh, amphibians and, uh, phylogenic significance, ये दोनों को एक लेक्चर में लेंगे। उसके बाद कॉन्ड्रिक्थिस का क्लासिफिकेशन करेंगे, उसके बाद फिर दूसरे टॉपिक पर करेंगे। I hope that you will get benefited from this lecture and you will like it, share it, subscribe it. Thank you all.